आप देख रहे हैं सम्विधान और कानूम SK लाइव नियूज चंद्रपाल शर्मा ने ब्रह्मकुमारी बहनों के बारे में बताया और शिव के बारे में लोगों को जानकारी दी दादा लेखराज जी 1936 में इसके नीव रखी ओम शांदी प्रजापिता ब्रह्मकुमारी इश्वरी विश्वा ध्याले के स्थापना 1936 में पाकिस्तान के सिंध में हुई दादा लेखराज संपन परिवार से थे उनका हीरों का वियापार था, भक्ति भावना से उनका जीवन परिपूंध था 60 वर्श की आयू में उनके जीवन में कुछ दिव्यालोग की कानुभव होने लगे और वह दिव्यानुभव ने उनके जीवन का परिवर्तन किया उनको महसुस होने लगा कि संसार एक महान परिवर्तन से गुजर रहा है और इस महान परिवर्तन के अंदर उनकी भुमिका या उनकी परमात्मा के प्रती उन्होंने शुब संकित प्राप्त होने लगे हैं आध्यात्मी ज्यान की प्राप्ति होने लगी दिव्या अनुभव के साथ साथ उनकी भावनाओं में परिवर्तन आने लगा आत्मा का शाक्षात्कार प्रमात्मा का दिव्या अनुभव श्री लक्ष्मी श्री नारायन का एक स्वरूपत दिखायरी देने लगा सत्यू की देवी का अनुभव हुआ संसार के महान परिवर्तन के द्रिश्य देखे इन द्रिश्यों को देखने से उन्हें ग्यान हुआ कि जो परमात्मा ने ग्यान दे रहे हैं अगर यह विशाल परिवर्तन होने वाला है तो क्यों न छोटे बच्चों से होना चाहिए और कराच्री में इस विश्व ध्याले के स्वरूप बनने लगा बंटवारे के दौरान उन्होंने यह दिव्य संकेत मिला कि भारत अनिवाश्य भूमी हैं इसलिए भारत से ही आध्यात्मी का प्रकाश सारे विश्व में फैल जाएगा और दातल एक राज बंटवारे के बाद भारत में राजस्थान के एक माउथ आबू में रहने लगे आज पूरे विश्व में प्रजा पिता ब्रह्म कुमारी ईश्वर के 900 से जादा शाखाइन चल रही है इसके लाइब न्यूट से विरोतीर्थ चाधरी की रिपोर्ट 1936 सिन प्राथ जो आज पाकिस्तान में है महां से एक संस्ता चली और उस संस्ता ने जिस प्रकार से भारत को सनातन संस्क्रती को और सभ्था को आज विश्व कर रख रहा है बात करते हैं उस प्रजा, प्रोले, पूरनाम प्राप प्रज़ा, प्रसथ, पिता प्रम Johann, इश्वर्य, विश्वरि बिश्वर्य रहे के अंदर छुपे हुए उन्हीं मान में ये मुल्यों का, उन्हीं सदगुन का, उन्हीं नैतिक मुल्यों का, उन्हीं सामाजिक, शैक्षनिक, पारिवारिक मुल्यों का, उन्हों उठान करना है, जिन मुल्यों की कमी के कारण, आज मान मन तनाव में है, पिडित है, अवसाद ह है भय में है चिंतित है निराश है हताश है सो विद्याले का उदेशे है मन को सच्चा शांती से उत्रोत करना सच्चे सुख का अंभव कराना सच्चे प्यार का अंभव कराना इसके लिए विद्याले का यह कहना है कि सच्चे प्यार सच्ची कुशी सच्ची शांती का अंभव पाये संसादनों पर या अन्य चीज़ों पर आधारिक नहीं है बल्कि यह हमारी आंतरिक संपदा है और जिसका सीधा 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 करेक्शन हमारी सोच और दिश्टिकों से असया एक बात कहते है चैसे अगर हम आते हैं से जोर संसाजच ओठते हैं तो परिवार चौनों परणेंसक्राणा परूर हमारे यहां आने बहने कि लाखों भाई बैने ऐसे हैं जो परिवारों में रहते हैं और परिवारों से ही प्रती दिन इशुरी विश्व विध्याले में regular study करने आते हैं और इस इशुरी विश्व विध्याले के जो regular students होते हैं वो चोटा बच्चा, जवान, बोढ़ा हर उमर का होता है इस विध्याले में घर छोड़ना नहीं सिखाया जाता बलकि घर ग्रहस्त में रहते हुए हम परमात्मा से बुद्धियोग लगा करके कैसे ग्रहस्त को आश्रम बना सकते हैं यह सिखाया जाता तो आज क्या मनाया करे का जुगव करेछा, आज पूरे भारत वरष में मनाया जाने वाले महाँदली अकुरे है परावर्ष 18 वर्ड़ को मनाएगा तो विद्याले कई दिन पेले इस परफ को बनाना शूर कर देता है, तो उक्सी श्मयन ना के पहर्ट है, आज ब्रह्मा कुमारी शुरी में शुरी शुरी दियाले मार्शी की परफ का उट्सम्द कारवा कहले जीए, जब से सनातन संस्कर्टे चले है, सिव एक सकते हैं और उसको सब लोग अलगा बनाते हैं अब आए तर्वार्ट विवाश्य भौश्य वाश्य खास्तों शुरी सकासी आज परफ कर आये तिस सुबातेजी विचशी बैधी शुबात जाजी सामने मेठे, मांगाव, बेदे मेटे, हाता है मेठे, वीशते को बच्ने बठे बहुत शुब आस्थोर्स एक परुशती नहीं जो संकूल दमान्दी, संकूल विस्कूल दिए ब्रह्मान आता है जबकि शोला सौवार बुर्युक्त तो उससे फिर स्वर्ग लोग में चले जते हैं। ऐसे ऐसे कथा और कहानिया सुनते भी हैं। और सुनाते भी हैं। लेकिन कितने वर्ष होगें। ना कुई विवान है ना हम स्वर्ग में पहुंचें। आज के संसार की हालत हुम सब देख रहे हैं। चारों करण राज सत्ता, धर्ण सत्ता और जो दुनिया में साधार्ण अनुष्य हैं। सब की हालत हम देख रहे हैं, मन की हालत तो सब जानते हैं। तान की हालत शरीप भी सब के कितने कमजोर होगे। और धर्ण भी होते हुए उस धर्ण का प्रियोग सही नहीं कर पा रहे हैं। जिस कारण से और ही पाप आगमा बनते जारे हैं। जितना मक्ती पढ़ नहीं है, उतना मंदिर बढ़ते जारे हैं। और उतना इपाप करम भी बढ़ते जारे हैं। आप सब देखते और सुनते रहते हैं आज के संसार की हालत। पहले ही ये गीत कहते थें। जहां डाब डाब पर सोने की चलिया करते थी बसेरा। वो भारत देश हैं मेरा। प्रंतु आज बी बदल गया। क्या ऑतनी देखते रहे संसार की हालत क्या हो गई गए गवन। कितना बदल गया इंसां। सूरच न बदल रादा चान न बदला। कितना बदल गया इंसां। सूरच औ cowaldo। तो इसका भावात है कि आत्मा ये गुर्ण गुर्ण जो चड़ा रही है आत्मा परमात्मा की तरफ अपनी उमन को ध्यान को अकशित अर्ठा की काभी कर रही है इसी तरह से हम बेल पत्र और बेल चड़ाती है बेल आत्मा सारी ग्राम की निशानी है तो इसका अर्थ है आत्मा परमात्मा के उपर बली चड़ती है समर्पित होती है अर्था जब परमात्मा आपकर उसे सक मारत बताती है तो उस सक मारत के उपर वो चलती है इसी तरह से अ़ग्ध के खूल और ध़दूरा चाताए हैं और जितने भी देजरी देटा हैं उनकी प्रतिमाओं के उपर हुँ सुन्दर गुलाद के कनेर के गमर के आविफूर चाताए हैं लेकिन परभुपिता क्रमात्मों के उपर गुर्म शीर के उपर हो अख़ गर्दुदा चलाते ही है, यह पांच विकारों पेश्वर को डेना पांच कांप को लोगों हो वह नहितार इन विकारों को इंश्वर को देकर अपने जीवन को निर विकारी बनाने का संकल्प करते हीmost तन की स्वच्छता के साथ साथ हम मत में स्वच्छ बनाने का संकर्प करते हुए भाव भाव जो चरहाती है वास्तर पर ये तो खबरों के लेट टेस्ट अपडेट के लिए इसी तरह हमारे साथ जोड़े रहें और इस वीडियो को जाद से जादा शेयर करें